जमाने में वही लोग हम पर उंगली उठाते हैं जिनकी हमें च्यावकात नहीं होती कोई काम सुरू करने से पहले स्वर्म से तीन प्रस्ण कीजिए मैं यह क्यों कर रहा हूं इसके परणाम क्या हो सकते हैं और क्या मैं सफल हूंगा और जब गहराई से सोचने पर इन प्रस्णों के संतोष जनक उत्तर मिल जाए तभी आगे बढ़ें इतना काम करिए कि काम भी आपका काम देखकर ठक जाए यदि मनुष्य कुछ सीखना चाहे तो उसकी परतेग भूल कुछ नकुछ सीखा देती है मैदान से हरा हुआ इनसान तो फिर से जीत सकता है लेकिन मन से हरा हुआ इनसान कभी नहीं जीत सकता है इसलिए मन से कभी हार मत मानना राष्टे कभी खत्म नहीं होते बस लोग हिम्मत हार जाते हैं तैरना सीखना है तो पाने में उतरना ही होगा किनारे पर बैठ कर कोई गोता खोर नहीं बनता है अगर आपने सफर सुरू कर ही दिया है तो बीच राष्टे से लोटने का कोई फायदा नहीं क्योंकि वापस आने में जितनी दूरी तय होगी क्या पता मंजिल उससे भी पास हो जित कर दिखाओ उनको जो तुम्हारी हार का इंतजार कर रहे हैं जिसको जो कहना है कहने दू आपका क्या जाता है समय समय की बात है वक्त सबका आता है जिन्दगी के हाथ नहीं होते लेकिन कभी कभी ओ ऐसा थपर मारती है जो पूरी उम्र याद रहता है जिन्दगी की तपिस को सहन कीजिए जनाब अक्सर वे पौधे मुर्जा जाते हैं जिनकी परवरी इस छाया में होती है बात कड़वी है पर सच है लोग कहते हैं तुम संगर्ष करो हम तुम्हारे साथ हैं यदि लोग सच में साथ होते तो संगर्ष करने की जरूरती क्या था सिर्फ सांसे चलते रहने को ही जिन्दगी नहीं कहते है आँखों में कुछ खवाब और दिल में उमीदे होना भी जरूरी है